कहानी की शुरुआत में हम डेविड नाम के एक आदमी को देखते हैं जो चरस और सफेद पाउडर का धंधा करता है। वैसे तो वो काफी शरीफ है, बस अपना गुजारा चलाने के लिए इस काम को करता है। वो अफीम और चरस को लेकर उन्हें बेचने के लिए लोगों के घर जाता है। बहन जी, क्या आपको चरस चाहिए? हाँ, कितने रुपए किलो? बहन जी, ये किलो में नहीं मिलता, तो फिर आइए आइए। आगे वो और भी कई सारे लोगों को चरस बेचता है। इसी बीच उसकी मुलाकात उसका एक दोस्त जोरू के गुलाम से होता है। हाँ जानू, मैं निकल गया, बस आ ही रहा हूँ, थोड़ा इंतजार कर लो। अरे डेविड, तुझे याद है हम दोनों एक ही कॉलेज में पढ़ते थे? हाँ, तू तो काफी बदल गया है यार, तू तो समझता ही है ना औरत का चक्कर, कहाँ राजा था और आज जोरू का गुलाम बन गया। वैसे तेरे कितने बच्चे हैं? नहीं, मैंने तो अभी तक शादी नहीं किया, मैं तो अपने हाथों से ही काम चलाता हूँ। तभी जोरू के गुलाम को उसकी बीवी कॉल करती है, हाँ डार्लिंग आ रहा हूँ, नाराज मत हो, आ रहा हूँ बोला ना। इसके बाद हम एक बार में एक ठुमका लगाने वाली लड़की को देखते हैं और ये वही लड़की है जिसने पिछली मूवी में प्यार अंधा होता है का रोल निभाई थी। ठुमका लगाने के बाद जब वो ड्रेसिंग रूम में तैयार हो रही थी तभी उसकी मुलाकात एक नई ठुमके वाली से होती है। वो कहती है, मेरा नाम किम्बर्ली है। क्या किम्बर्ली, तुम्हारा कोई छोटा सा सेक्सी नाम नहीं है? हाँ है ना, रुको मैं दिखाती हूँ। जिसके बाद वो अपनी कच्छी को सरका कर उसका नाम दिखाती है जो कि था बोनर गैरेज। ओ, ये एरो तो बहुत कुछ कह रहा है। तभी उसका बॉस वहाँ पर आकर उसे टेबल नंबर नाइन पर जाकर ठुमका लगाने के लिए कहता है। वो जब घर वापस जाती है तभी उसकी मुलाकात डेविड से होती है और वो दोनों एक ही अपार्टमेंट में रहते थे और वो दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन भी थे। प्यार अंधा होता है जब चली जाती है तभी दिल तो बच्चा है बाहर आता है। हाय डेविड, हाँ बोलो, क्या मुझे कुछ सफेद पाउडर मिल सकता है? किस लिए, रोटी बनाना है क्या? बच्चे दूध पीने की उम्र में तो पाउडर सूंघेगा। जिसके बाद डेविड उसे पाउडर देने से इनकार कर देता है। दूसरी तरफ बाहर एक अबला लड़की को कुछ जुल्मी गुंडे छेड़ रहे थे। दिल तो बच्चा है उनके पास जाकर उन्हें रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वो लोग उल्टा उसे ही मारने लगते हैं। तभी वहाँ पर डेविड उसे बचाने के लिए आता है। वो लड़की कहती है, देखो ये मेरी आईफोन छीनने की कोशिश कर रहे हैं। क्या तुम्हारे पास आईफोन है, लेकिन तुम तो सड़क छाप हो। तभी वो चोर डेविड को चाकू दिखाकर उससे उसका बैग छीन लेते हैं जिसके अंदर ढेर सारा पैसा रखा हुआ था। अब डेविड के पास पैसे नहीं थे, इसीलिए वो अपने होलसेल दुकान के मालिक को, जिसके पास से वो चरस खरीदता था, उसे पैसे नहीं दे पाता। रेस्टोरेंट से बाहर आते ही दो काले बॉडी बिल्डर्स उसे अगवा कर लेते हैं और उसे कोल्ड ड्रिंक पिलाकर चरस बेचने वाले होलसेल दुकानदार के पास लेकर जाते हैं। वो दुकानदार कहता है, मैं तेरा पैसा माफ कर सकता हूँ, लेकिन इसके लिए तुझे मेरा एक काम करना होगा। तुझे रविवार से पहले मैक्सिको से चरस लेकर आना होगा, वो भी थोड़ा सा, और इसके लिए तुझे दस हजार डॉलर भी मिलेगा। कितना माल है? थोड़ा सा, मुट्ठी भर में ही आ जाएगा। बस तुम्हें मैक्सिको जाना है और पाब्लो चिकोन का नाम लेते ही वो लोग तुम्हें खातिरदारी करके सामान दे देंगे। घर जाकर डेविड दिल तो बच्चा है के साथ बैठकर यही सोच रहा था कि वो कैसे स्मगलिंग को अंजाम देगा। तभी वो एक फैमिली को ट्रिप पर जाते हुए देखता है और उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। वो बाहर जाकर प्यार अंधा होता है जो कि उसका कट्टर दुश्मन था, उससे बात करता है। वो कहता है कि अगर तुम इस शनिवार और रविवार को फ्री हो तो क्या तुम मेरे साथ मैक्सिको चलोगी? प्यार अंधा होता है, कहती है किस लिए? हाँ बस उस गाड़ी में थोड़ा सा माल होगा। क्या तुम चरस की स्मगलिंग करने के लिए मुझे अपने दाव का इक्का बनाना चाहते हो? नहीं नहीं, मैं तो बस तुम्हें घुमाने के लिए लेकर जाना चाहता हूँ। देखो इसके लिए चेक भी तैयार है। नहीं, तुम मुझे खरीद नहीं सकते हो। नहीं नहीं, मैं तुम्हें खरीद नहीं रहा हूँ, बल्कि तुम्हें किराए पर ले रहा हूँ। प्यार अंधा होता है, कहती है कि मुझे यहाँ पर ठुमका लगाने का इतना पैसा मिल रहा है, इसलिए मैं तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। डेविड जब घर वापस आता है तभी दिल तो बच्चा है उसका नकली बेटा बनने के लिए तैयार हो जाता है। पर डेविड कहता है कि अगर हम दोनों एक साथ रहेंगे तो लोग मुझे नामर्द समझेंगे, इसलिए कल के अंदर हमें एक पटाखे औरत की जरूरत है। अगले ही दिन दिल तो बच्चा है कोठे से एक प्रोस्टिट्यूट को उठाकर लाता है और डेविड उसे पूरा काम सिखा देता है। दूसरी तरफ क्लब का मैनेजर प्यार अंधा होता है के पास आकर कहता है कि हमारे क्लब का एक पॉलिसी चेंज हो गया है, अब से तुम्हें ठुमका लगाने के साथ साथ क्लाइंट को सर्विस भी देना होगा। देखो हमारे सामने जो केकड़ा गैंग ने क्लब खोला है वो लोग तो कच्छी भी नहीं पहनती, इसलिए तुम लोगों को भी आज से वही करना होगा। प्यार अंधा होता है ये सब कुछ करने से मना कर देती है और काम को छोड़कर वहाँ से चली जाती है। घर आने पर उसे पता चलता है कि उसके घर को लॉक कर दिया गया है क्योंकि उसने कई वर्षों से किराया नहीं दिया था। दूसरी तरफ डेविड अपने नकली बच्चों को लेकर शरीफों की तरह बाल कटवाने के लिए जाता है। तो बताइए आपकी कैसे बाल काटूं? ऐसे काटिए जैसे लगे कि मैं रोज सुबह तैयार होकर किसी घटिया काम पर जाता हूँ जहाँ पर मेरा खड़ूस बॉस मुझे इस तरीके से इस्तेमाल करता है जैसे कि मैं गधा हूँ और मुझे उसका सारा काम करना पड़ता है ताकि मैं अपने बेवकूफ बच्चों की अय्याशी पूरा कर सकूं और अपनी मोटी बीवी को खुश रख सकूं। तभी एक आदमी कहती है बिल्कुल मेरी तरह। आगे वो तीनों शरीफों की तरह तैयार होकर एयरपोर्ट पहुंच जाते हैं, लेकिन मेटल डिटेक्टर से वो कोठे वाली पकड़ी जाती है और उसे अपने लॉकर से एक अंगूठी निकालनी पड़ती है जिसको उसने चोरी की थी। खैर आगे जब वो लोग फ्लाइट में थे तभी प्यार अंधा होता है डेविड की नकली बीवी होकर वहां पर पहुंच जाती है क्योंकि उसे घर से जो निकाल दिया गया था। डेविड उसे उसके नकली फैमिली से मिलाता है और वो कहता है कि इसका नाम है दिल तो बच्चा है मिलर और तुम्हारी बेटी का नाम है कोठे वाली मिलर और मेरा नाम है डेविड मिलर। जब वो ऊपर में सामान रख रही थी तभी दिल तो बच्चा है से एक छोटी सी गलती हो जाती है, जिस वजह से कोठे वाली और क्लब वाली मिलकर वहाँ पर बवाल खड़ा कर देती है। डेविड उन सभी को समझाने के लिए एक रूम में लेकर जाता है और वहीं प्लेन के स्टाफ को उनके ऊपर शक होता है। एक 40 साल की एयर होस्टेस जब उन्हें चेक करने के लिए आती है, जय संतोषी माता मैया जय संतोषी माता, भक्त जनों के संकट दूर करो माता, मैया जय संतोषी माता।
जिसको सुनकर वो 40 साल की एयर होस्टेस रो पड़ती है। आगे वो लोग मैक्सिको पहुंच जाते हैं। डेविड कहता है कि पाब्लो चिकन ने तो कहा था कि हम लोगों को लेने के लिए यहाँ पर एक कार आने वाला है। हम देखते हैं उनके लिए एक बड़ा सा बस का जुगाड़ किया हुआ था। वो लोग उस बस को लेकर चरस के फैक्ट्री के लिए निकल जाते हैं। इसी बीच वो लोग सब्जी मंडी के अंदर भी बस को चढ़ा देते हैं। अड्डे पर पहुंचने के बाद कुछ गुंडे मवाली हाथ में महंगे महंगे गन को लेकर उनका स्वागत करते हैं। एक आदमी जो कि दिखने में एकदम बुल्ला की तरह था, वो उसके मुंह में अपना हथियार डाल देता है। वो कहता है, पाब्लो पिकासो ने मुझे भेजा है। देखकर लगता नहीं है ये खच्चर जैसा बाल क्यों बनाया है और वो लोग कौन है? वो लोग वो लोग तो मेरा परिवार है, छोटा परिवार सुखी परिवार। जिसको सुनकर बुल्ला हंसने लगता है, देखो इसने स्मगलिंग करने के लिए अपने बीवी बच्चों को भी लेकर आया है। जिसके बाद उसके बस में भर भर के चरस लोड किया जाता है, जबकि बॉस ने कहा था कि बस थोड़ा सा ही माल है। डेविड के पास कोई दूसरा चारा नहीं था, इसलिए उसे ये काम करना पड़ता है। डेविड कहता है, हेलो सर, हम मिलर फैमिली है और हम यहाँ पर घूमने के लिए आए हैं। बस चुप कर, मुझे सब पता है, तू पाब्लो चिकन के अड्डे से निकल रहा है, जरूर गाड़ी के अंदर चरस भरा हुआ होगा। अब वो ऑफिसर काफी भ्रष्टाचार था, इसलिए वो डेविड से कहता है कि किसी को उस झाड़ी के पीछे मेरे साथ भेज दो तो फिर मैं तुम्हें जाने दूंगा। डेविड कहता है कि आप कोठे वाली या फिर बार वाली किसका लेना पसंद करेंगे। तभी वो ऑफिसर कहता है कि मुझे लड़कियों के ऊपर नहीं बल्कि लड़कों के ऊपर दिलचस्पी है। जिसके बाद दिल तो बच्चा है को उस झाड़ी के पीछे सर्विस देना पड़ता है। आगे उन्हें फिर से एक चेक पोस्ट पर रोक लिया जाता है, जहां पर उनके पास एक आदमी अपनी उछलती हुई बीवी के साथ थी। उछलती हुई बीवी जोर जबरदस्ती उनके साथ मिलने के लिए बेताब थी, इसलिए वो दोनों फैमिली एक दूसरे के साथ मिलते हैं। दिल तो बच्चा है उछलती हुई बीवी की बेटी मेलिसा को देखकर उसके प्यार में पड़ जाता है। इसी बीच डेविड के कार के ऊपर से एक चरस का पैकेट प्यार अंधा होता है कि गोद में आकर गिरता है। ये देखकर उछलती हुई बीवी कहती है, ओ ये तो बच्चा है, मुझे बच्चे बहुत पसंद है, जरा उसकी शक्ल तो दिखाओ ना। तभी वहाँ पर पुलिस को उनके ऊपर शक होता है और उनकी तलाशी लिया जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो बस को चेक करते, तभी बस के नीचे से होकर कुछ चिंदी चोर बाहर निकलते हैं, इसीलिए उन्हें बेगुनाह समझकर उन्हें छोड़ दिया जाता है। दूसरी तरफ बुल्ला के पास पाब्लो चिकन आता है, जिसको देखकर बुल्ला परेशान हो जाता है। बुल्ला कहता है कि सरदार, आपने जिस खच्चर बाल वाले आदमी को भेजा था हमने उसे माल दे दिया। क्या माल दे दिया? जिसके बाद वो उसे अपने टोयोटा गाड़ी में बैठाकर उन्हें पकड़ने के लिए लेकर जाता है। इधर रास्ते में उनका चरस से भरा हुआ बस खराब हो जाता है, जिस मौके का फायदा उठाकर बार वाली और कोठे वाली वहां से चली जाती है। लेकिन आगे जाते ही उन्हें वो आदमी और उसकी उछलती हुई बीबी मिलती है। डेविड उनकी मदद से अपने बस को टो करके गैरेज तक लेकर जा रहा था। वो बार वाली और कोठे वाली दोनों को अपने साथ चलने के लिए कहता है। गाड़ी में उछलती हुई बीवी कहती है, पता है बच्चों को कभी डायपर पहनाकर स्विमिंग पूल में उतारना नहीं चाहिए, इससे डायपर पानी सोख लेती है। ओ अच्छा तुम कितने समझदार हो। हाँ मौसी तुम कितनी समझदार हो, लेकिन घमंड नहीं करती। इसी दौरान डेविड जब नक्शा निकाल रहा होता है तभी उसे पता चलता है कि वो आदमी एक खुफिया ऑफिसर है, जिसको देखने के बाद वो लोग घबरा कर पीछे जाकर पेटियां बांधने लगते हैं। तब तक वो लोग गैरेज पहुंच चुके थे। उस दिन रविवार होने की वजह से गैरेज बंद था, इसीलिए रात को वो लोग वहीं पर ही जंगल के अंदर टेंट लगाने का फैसला करते हैं। रात को वो लोग गेस करो गेम खेलते हैं, जिसमें ड्राइंग देखकर उन्हें बताना था कि ड्राइंग किस चीज की है। इसी बीच दिल तो बच्चा है एक ऐसा ड्राइंग बनाता है जिसको देखकर बार वाली कहती है ये तो वेस्ट इंडीज का काला बड़ा सा एक घोड़ा है। हम उस घोड़े को देखते हैं जो कोई घोड़ा नहीं बल्कि एक स्केटबोर्ड था। खैर जब वो लोग अपने बस में बहस कर रहे थे तभी वो लोग देखते हैं कि दिल तो बच्चा है उछलती हुई बीवी की बेटी के साथ प्यार भरी बातें कर रहा था। इसी बीच जब वो उसे किस करने का चांस देती है तभी वो घबरा जाता है। रात को डेविड और बार वाली एक प्लान बनाते हैं और वो लोग उस आदमी के ट्रक में अपने सामान को भरकर वहाँ से भागने के लिए चाबी चुराने के लिए जाते हैं, लेकिन तभी वो आदमी होश में आ जाता है और वो डेविड को रंगे हाथों पकड़ लेता है। डेविड सोचता है कि वो पकड़ा गया। तभी वो आदमी कहता है देखो हमने ऐसा पहले कभी भी नहीं किया, लेकिन हमने कई सारे वीडियो में ऐसा करते हुए देखा है। अब वो दोनों समझ जाते हैं कि आज वो बुढ़ा और उसकी उछलती हुई बीवी उन दोनों का जंगल में बलात्कार करने वाले हैं, यानी वो बुढ़ा उन दोनों के साथ थ्रीसम करना चाहता है। उन दोनों के पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था। उछलती हुई बीबी बार वाली के संतरे के ऊपर झपट पड़ती है और वही दूसरी तरफ वो आदमी डेविड के कान में उंगली करने लगता है। बलात्कार हो जाने के बाद वो दोनों अपने बस के अंदर जाने लगते हैं। इधर बस में दिल तो बच्चा है को उसकी नकली बहन यानी कोठे वाली किस करना सिखाती है। तभी वहाँ पर डेविड बार वाली के साथ आ जाता है। नहीं आप जैसा सोच रहे हो ऐसा कुछ भी नहीं है हमारे बीच, मैं तो बस इसे किस करना सिखा रही थी। सच में चलो मुझे किस करके दिखाओ। जिसके बाद दिल तो बच्चा है बारी बारी से उन दोनों की चुम्मी लेने लगता है और वहीं दूसरी तरफ डेविड उसकी तस्वीर खींच रहा था। तब तक वहाँ पर मेलिसा भी आ जाती है और वो दिल तो बच्चा है को उन दोनों की बारी बारी से चुम्मी लेते हुए देख लेता है। अगले ही दिन वो दोनों परिवार अपने अपने रास्ते निकल जाते हैं। डेविड जब अपने बॉस पाब्लो चिकन से बात कर रहा था तभी वहाँ पर असली पाब्लो चिकन आ जाता है। हमें पता चलता है कि डेविड के बॉस का नाम है ब्रेड और वो धोखे से उन चरस को अपने पास लाना चाहता था। खैर पाब्लो चिकन उन सभी को पकड़ लेता है और उन्हें मारने के लिए जाता है। तभी कोठे वाली कहती है हम सब एक परिवार नहीं है। डेविड कहता है कि मैं कोई स्मगलर नहीं हूँ और मैं तो बस गांजे का पुड़िया बेचता हूँ। ये मेरी बेटी नहीं है, ये तो एक सड़क छाप है और ये मेरी बीबी भी नहीं है, ये तो बार में ठुमका लगाने का काम करती है। जिसको सुनते ही पाब्लो चिकन उसे ठुमका लगाने के लिए कहता है। बार वाली सफेद कच्छी पहनकर शुरू हो जाती है और इसी बीच वो पाब्लो चिकन को घायल कर देती है, जिसके बाद वो सभी वहाँ से भागने लगते हैं। दिल तो बच्चा है बस को भगाता है और वो लोग काफी दूर चले जाते हैं। रात को जब वो लोग अपने बस के पास वापस आ रहे थे तभी उनकी मुलाकात फिर से उछलती हुई बीवी से होती है। मेलिसा अपनी माँ को लेकर वहाँ से जाने लगती है और कहती है कि कल रात मैंने जो कुछ भी देखा उसके बाद मैं इस फैमिली के साथ बात करना नहीं चाहती।
जिसको सुनकर उछलती हुई बीबी सोचती है कि शायद मेलिसा जान चुकी है कि पिछली रात उन लोगों ने टेंट पर क्या किया है, इसीलिए वो अगली रात हुई थ्रीसम के बारे में मेलिसा को गड़गड़ाकर बता देती है। तब तक वहाँ पर बुल्ला भी आ जाता है और उनके ऊपर बंदूक तान देता है, लेकिन इससे पहले कि वो उन्हें मारता वो आदमी वहाँ पर आकर उसे मारकर बेहोश कर देता है। इधर तब तक वहाँ पर पाब्लो चिकन भी आ जाता है और पाब्लो चिकन के साथ उनका हाथापाई होता है। इस हाथापाई में पाब्लो चिकन को दिल तो बच्चा है एक मुक्का खिलाता है और वो आदमी उसे पकड़ लेता है। हमें पता चलता है कि वो आदमी कोई फैमिली टूर पर नहीं बल्कि अपनी ड्यूटी पर है, यानी पाब्लो पिकासो को पकड़ने के लिए ही वो मैक्सिको आया है। वो कहता है कि मैं तुम सबको भी अरेस्ट करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं पीछे घूमकर अपनी फैमिली को हग करूंगा। इसी बीच डेविड अपने नकली फैमिली को लेकर वहां से चला जाता है। अगले ही दिन वो अपने बॉस ब्रेड को वो चरस लाकर देता है, लेकिन इसके बदले में ब्रेड उससे धोखा करता है और उसे पैसे नहीं देता। तब तक वहां पर वो आदमी सिक्योरिटी फोर्स के साथ आ जाता है और चरस स्मगलिंग के जुर्म में ब्रेड को जेल की हवा खाने के लिए लेकर जाता है। इसके बाद मूवी के आखिर में हम देखते हैं कि ब्रेड ने कोठे वाली, बार वाली और दिल तो बच्चा है को मिलाकर एक छोटा सा परिवार सुखी परिवार बना लिया था। और दोस्तों इसी के साथ ही इस मूवी की कहानी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको इस मूवी की कहानी और मेरा काम पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली ही वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।